कि सब्सक्राइब करें मेरे चैनल को भ Estados स ही अज में आप लोग के साथ गर्मियों की बहुत छषी थंदी और यह क्या आई हूं जो कि सभी को पसंद आने वाली है वैसे तो आपने वीडियो में बहुत देखा होगा पर आज आप मेरे तरीके से बना के देखिएगा बहुत ही टेस्टी और हिल्दी होगी जिसे बनाने के लिए मैंने क्या कैसा मंग लिए चलिए मैं दिखाते हैं मैंने सबसे पहले यहां पर लिया है पुदीने की प सबसे पहले आम को छील लेंगे अच्छे से आप मेरी वीडियो में अंतक बने लेएगा तभी आप पूरी ये रेस्पी देख पाएंगे कि हम आपकी इतला आम पना कैसे बनाएंगे बहुत लोगों ने बनाया है सभी ने टेश्टी बनाया है पर आज आप मेरी तरीके से के लिए उपर से गट कर रहे हूं अगर आपके आम में जाली नहें तो आप बीज से कट कर जिए इसकी बीज जो भूते हैं आमके व applies तो जितनी आमके गूते हैं वह मैं निकाल लेती हूं इसकी डूतली में पहिग दिती हूं आप चाहेते इस तरीके से भॉल करने के लिए रख सकते हैं पर यहां पर यहां पर देखिए मैंने दोनों कट कर लिए हैं आमको और यहां पर मैंने लिया है एक कप पानी जिसे मैं गर स्वां करके रख दूँगी तो यहां पानी में मैं हरका सा घुदूना हुआ था पानी तभी मैं एच्पें डाल दे हूं आमको और यहां पर ढख देती हूं मिडियम फ्लेम पर रख दूँगी तो यह देखिए दो से तीन गट में अच्छे से पक जाता है तो थोड़ा कम पका था इसलिए मैंने इसे बंद कर दिया था अब यह पक चुका है तो आए ट्राइ करते हैं दिखाते हैं कि यह पका है कि नहीं आप रोंको यह देखिए ब जाएगा अच्छे से तब हम इसे अगे का इसका जो प्रोसीजर हो मैं बताऊंगी आपनों को तो यह पे देखिए थन्ड़ा हो गया तो मैंने एक मिक्सि जाल लिया उसमें डाल लिया है अब हम इसे पीस लेंगे अच्छे से तो यहां पे दिखिए आम का पल्प बिलकुल कर से डेकथ कर थरिकर हो गया है अदनतों अब द्धोर पके आम कर दो होगे के अब तो से शेल पती डाल दी तेस्ट डी आफ़की नमकर में काला नमक डाला डाल देत और यहाँ पर मैं ढालती हूं जीरीर्णपॉड्र माएह के ती नहीं तो एक टीशिपूं डाल रहे हुआ कि जल जीर्णपॉडण ज नहीं तो यहाँ पर मैं ड्यक्टा के पाई ठीण लियोंध मैं बनाऊंगी तो इस डूंगे में मैं बनाऊंगी इसे मैंने डाल दिया है अब मैं दिखाती हूँ ये देखिए फदीने के पेश्ट बहुत अच्छे से ये भी बहुत ही फाइन पेश्ट बनके रेडी हुआ है आप चाहें तुसे छान सकते हैं पर मैं छानी से नहीं चान प्रिट कि मैंने बहुत पाइन पेश्ट बनाओ थोड़े फ़टे होते हैं आप चल नाल इसा अवर के पानी भी लाटे लें इड़े से निखेट दिया है। पानी जालने पर बहुत बाइडरी से हे लिए निकलेगा कंशुर्म थो युद्य भी सक्षिया बहुत लगें। पतला गाढ़ा जो भी जैसे आपको अच्छा लगी आप उस तरीके से बना कि यहां पर डिडी कर सकते हैं बहुत गाढ़ा वाला मैंने बनाने वाले थोड़ा सा पतला रिंग पीने में थोड़ी सी पतली होती तभी अच्छी रखती है तो यह देखिए बन गया है तो मैं यह सकते हैं पर मैं नहीं चानूंगी बहुत है टेस्टी लगता है आप इसे बना के पीजिएगा तो यहां पर मैंने लिया है नीबू जो आथा नीबू लिया था इसने चोड़ दे रही हूं अगर आपका आम जो है खट्टा है तो आप मत दी चुड़िएगा यह आम थोड़ आठ से दस बूद मैंने नेवू के डाल दिया था तो अब देखें मैं यहां पर ग्लास दे हूं इसमें डाल देती हूं कि यह गर्मी में बहुत टेस्टी भी होता है और हेल्थ के लिए बहुत जदा हेल्दी होता है और आप इसे अगर मैं जुन में पीलेंगे तो लू लगने का विल्कुल भी डर नहीं होता है तो इस आम के पने को आप जरूर बना के पीचिएगा मैंने यहां पर फ्रिज का आप लूज्यदा पानी पानी इस्तेमाल किया था को यहां पर मैं डाल जेती हूं एक कई सब्सक्राइगें कि थंदा पानी पहले से मने डाला है अगर आपक जादा शेल्डी पीड़ना चाहते है तो थी आप यहां जरूर चाहता है कि बहुत जादा गर्मी आजाएगी और रेस्पीस भी डालती हूं तो आपने सारी वीडियो और रेस्पीस अब देख सकते हैं मिलते हैं फिर से इसी तरह एक नई रास्पे में तब तक क्लिए बाइबाइबाइब